अगर आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कीजिए और बाज उमें जो बेल आइकन है से क्लिक करना ना भूलिएगा नहीं तो लेटेस्ट रेसिपी के अपडेट्स नहीं मिलेंगे आपको और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए तो लाइक कीजिए असलालेकूम और हलो तो लाइक व्यूवर्स मैं जुलेखा अरफाथ जुलेखाज कैचिन से चलिए आज हम बनाने जा रहे हैं बड़ी ही डिलेशिस और चटपटी डिश जिसका नाम है चिकेन मैगी उसके लिए आप एक कड़ाई या प टुप अरी मिर्ची भी दाल दीजिए, मैं एक दाल रही हूँ, आपने नहीं दालना है, तो कोई बात नहीं, या फिर अपने ज्यादा दालना है, आप अ पहर सब से दालेए अपने सबसे, और एक मिनिट के लिए प्राइ की जिए एन दूनों को, तो मैंने यह दो medium size प्यास को छुन्दा किया है और इसको भी दाल दीजे और स्ट्राइर कीजिए और फ्राय किचिए यब तक कलर चींजना करना शुरू कर दे प्यास तब तक त्राइ कीजिए कि अब चेंज होना स्टार्ट हो गया है तो मैं अब इसमें डाल रही हूं चिकन सौ से डेट सो ग्राम चिकन डाल दीजिए मैंने थोड़े मोटे मोटे मतलब इस तरीकिस्ते पीसे रखे हैं इदम भी मोटे निया इदम भी बा काटकर दाल दिये हैं जिसके चील भी निकाल ली है एक से सवा चोटा चाय का चमश लान मिर्ची का पाउडर यह आप कम या जादा भी कर सकते हो यह कश्मीरी है मेरा बन फोट से आधा टी स्पून गरम मसाले का पाउडर और दो चोटे पैकेट मैंगी के मसाले के मिक्स की अच्छिए इससे अच्छे इसमें आप डारेक्ली चिकन ना दाल के बॉइल चिकन भी डाल सकते हैं कोई बात नहीं मैं इसे इसलो आज पर रखकर इसे थोड़ी देर पकने रख देती हूं जब तक चिकन नहीं गल जाती तब तक चलिए थोड़ी देर हो चुकी है 15 मिनिट देख लेती हूं यह देखे तेल भी उपर आ चुका है और भूना भी गया है थोड़ा बाद जो मसाला दाला था हमने यह देखे चिकन भी मैंने यह देखी है इस तरीके से तोड़के देखिए वह हो चुकी है तो अब हम दालेंगे थोड़ी सी कोथ मेर काट कर दाल दीजि और दो से तीन मिनट में तो पक के तयार हो जाएगी हमारी चिकन मैगी अच्छा आपने पता है आपने क्या करना है अगर आपको चार मैगी की उसका बनाना हो मैगी का तो आप इसका जो कॉंटिटी ए डबल कर दीजिए सारी इंग्रीडियंस का अगर आप एक का बना रहे ह है इसे आपने पकाना है चलिए हमारी इकतम डिलिशिस चिकन मैगी रेडी हो गई है आप देख सकते हैं बहुती डिलिशिस है इतनी डिलिशिस मैगी आपने घाई नहीं होगी ट्रस्ट मी ट्राइ कीजिए और मुझे जरूर बताई ए कमेंन सेक्षिन में क्या कैसी लगी च तो अब मैं इसे प्लेट में सर्फ कर लेती हूं और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंन कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेक शूर आप बैल आइकन को क्लिक करना ना बूले फिर से हाजिर होंगी एक नई शान्दा रेसि के साथ अंतिल दें टेक केर अलाहाफिस